अब देको बिगिनर्स लोगों के लिए यार डाउनलोड कैसे करें वो इंपोर्टेंट होता है ठीक है हम लोग तो जानते हैं हम लोग अपडेट कैसे करें डाउनलोड करें लेकिन किसी किसी को पता नहीं होता कि अपडेट कैसे करें या फिर डाउनलोड कैसे करें तो आज की डाउनलोड कैसे करे PUBG Mobile Light मतलब refresh, fresh version ठीक है वो भी मैं सिखाने वाला हूँ इस वाली वीडियो में तो लास्ट तक इस वीडियो को देखना क्योंकि आज वाली वीडियो में कुछ जादा information मिलने वाली है लेकिन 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 उससे पहले चैनल को लाइक कर दो और वीडियो को सब्सक्राइब कर दो इसे के साथ वीडियो को शुरू कर लेते हैं और हाँ इस वाली वीडियो के एंड तक मैं वीजियमाई लाइट पे भी कुछ बात करने वाला हूँ तो वालास्ट मैं देख ले न ठीक है तो फिलाल के लिए वीडियो को सुखर लेते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट किये लेट्स को लड़को लड़कियों देखो आसान बहुत है लेकिन कभी-कभी मुस्किल बना देता है क्योंकि बैड है गेम ठीक है तो कभी-कभी यूज करना पड़ेगा अपने को VPN और क्या पता किसी के में बिना VPN के भी हो जाए तो फिलाल के लिए बिना VPN के भी बता दूँगा फिलाल के लिए देखो सबसे पहले क्या करना है Google, Chrome, किसी भी सर्च एंजन पर चले आना है सबसे पहले सर्च करना है PUBG Mobile Lite टाउनलोड या फिर अपडेट दोनों एक ही चीज है ठीक है अगर डवलोड भी करोगे तो एक ही चीज है अपडेट भी करोगे तो भी एक ही चीज है क्योंकि नए आवरजन आएगा लेकिन दो वेबसाइड है यहां पर पहली वेबसाइड है जैसे अब टू डाउन जो एक है इसमें थोड़ा देर से आएगा और टैप टैप में हमारा बहुत जल्दी अपडेट शो कर देगा जैसे 0.23.0 आएगा तो वह पहले ही आ जाएगा टैप टैप में ठीक है तो सबसे पहले सिखाता हूं कि है टैप टैप से हम लोग को कैसे PUBG जी मोबाइल लाइट डाउनलोड या फिर अपडेट करना है अब देखो सिंपल मेठेट में समझाता हूं सबसे पहले टैप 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 वेबसाइट जो होगी वह ओपन करना अगर ओपन नहीं हो रही है तो क्या करना है तुमने वीपेन करनेक्ट कर लेना है सिंगापूर सिंगापूर वीपेन कनेक्ट कर लेना और फिर से दुवारा ट्राय करना है तो यार वो वेबसाइट ओपन हो जाएगी यह काफी केस में नहीं होता है लेकिन हां कभी कभी हो जाता है तो फिर क्या करना है इस टैप टैप एपलिकेशन पर यहां पर डाउनलोड बटन होगा और यह टैप टैप एपलिकेशन को इनिस्टॉल करना है यह वेबसाइट को मैं तुम लोग को डाउनलोड करने को नहीं मिलेगा पहले टैप टैप एपलिकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी तो एक बार टैप टैप एपलिकेशन डाउनलोड होने के बाद क्या करना है इनि से मैं login कर रहा हूं और बी उप्सने है जहां से तुम लॉग इन कर सकते हो वह तुम्हारी मर्जी है तुम पर ही पैंट करता है ठीक है तो यहाँ पर सीधे सीधे टाउड पहले हम login कर लेते हैं तो कुछ वक्त लागेगा कुछ देर में यहाँ पे हो जाएगा और continue option आ गया है audit of work अगयरा पूछेगा male female पूछेगा वो तुमनों को ने सिद्धे सिद्धे कर देना बाकि कुछ नहीं पूछता है skip मार देना कोई दिकत नहीं है ठीक है तुम लोग को सिर्फ PUBG Mobile Lite गेम इंस्टॉल करना है और कुछ भी नहीं ठीक है बाकि यहाँ पर सब कुछ हो गया उसके बाद यहाँ पर इस तरह का एक इंटरफेस खुलेगा सीधे सीधे सर्चिंग पॉक्स पे चले आना है PUBG Mobile Lite सर्च करना है ठीक है और यहाँ पर तुम लोग को नया अपडेटेड़ वर्जन देखने को मिल जाएगा PUBG Mobile Lite का और भी सारे बहुत सारे गेमस मिल जाएगे यहाँ पर तुम लोग को जैसे यहाँ इस चीज को खेल सकते हो और तबाही कर सकते हो दूसरा तरीका अप्टू डाउन से डाउनलोड करने का तो अगर वेबसाइट नहीं खुल लिए तो VPN आउन करो वहाँ से वेबसाइट खुल जाएगी अगर वेबसाइट खुल रही है तो वेबसाइट पे जाना है और सिधे वेट कर लेना या फिर नीम चींज कर लेना फाइल का और वो फॉइल ओपन हो जाएगी काफी लोग को प्रॉब्लम आती है इस चीज की तो उसे डाउनलोड करना जैसे कि तुम लोग दिख रहा होगा यहां पर डाउनलोड हो चुका है ठीक है और इसके बाद खुल एक और आता है तो उसके बाद जो साथ सेम्ट भी वारा होता है उसके कलिक करने के बाद डाउनलोड हो जाता है ठीक है और अगर डाउनलोडिंग में प्रॉब्लम होती है तो हाँ जरूर से वीपेएज़ आप लोग यूज कर सकते हैं जिससे की डाउनलोड होने में मतब द प्रोसेस लेकिन अब आते हैं बीजी एमाई लाइट पे देखो बीजी माईट की सुरुवात हुई थी हमारे एक साल पहले से जैसे की पपजी मोबाइल और पपजी लाइट दोनों एक साथ बैन होए थे और उसके बाद पपजी मोबाइल बीजी माई में बनके आतो गया ले जो गेम आ रहाता साथ से वो ना देखने को मिले हमें ऐसा नहीं है कि मैं कि किरने के रहा हूँ कि यार कभी ना देखने को मिले लेकिन हाँ फिलहाल तो इस बारे में कोई भी बात नहीं करना चाहता है मतलब सारे लोग यार भाई क्या ही बताए ठीक है अब उन्हें नहीं बहुत अच्छा डिवाइस पड़ा हुआ है जो कि भाई तुम्हें पता ही होगा आइफोन 11 अपने पास पड़ा है उसमें मैं bgmi भी खेल सकता हूँ लेकिन मुहबत किस से है pubg mobile light से उसके लिए मैंने oneplus ले रखा है और बताओ मैं bgmi खेल सकता था अपने आसानी से आइफोन 11 में लेकिन oneplus लेने के जरुत पड़ी मेरे को सिर्फ pubg mobile light के कारण ठीक है क्योंकि यार मतलब सुरुआत से हमने यह चीज़ खेला तो इस चीज़ को कैसे छोड़े ठीक है सब चीज एक तरफ करके मैं सीधे सीधे बोलना चाहूंगा क्यार इमोसन जुड़ा हुआ ह से मुझे पता कि यार जब सुरुआत से हमने pubg mobile light खेला था हमारे फ्रेंड्स बनेते धीरे-धीरे हलाकि अभी कम हो रखे हैं हाँ अभी कम हो रखे है pubg mobile light खेलने वाले कम हो रखे हैं लेकिन यार वो प्यार बरकरार है ठीक है सब के दिलो में है यह चीज ठीक है और जितन क्योंकि हमें यह गेम चीए और किसी भी हालत में चीए तो यह जरूर से आएगा बुरे वक्त में भी साथ हैं अच्छे वक्त पे भी हम साथ हैं तो जब तक नहीं आता है तब तक छोड़ेंगे नहीं और क्राफटन को देना ही पड़े गाया ठीक है अब देखो जैसे bgmi क अभी जनता है ठीक है bgmi पर पबजी क्राफटन सीदे सीदे काम करेगा ठीक है क्योंकि अभी उससे उसे पैसा मिलना है तो वो उस चीज को ध्यान देगा पहले ठीक है पीच में पोल भी हुआ था हलांकि लेकिन अभी कोई रिस्पॉन्स नहीं है लेकिन जल्दी ही होगा क लेकिन जरूर से हमारा गेम हमको देखने को मिल जाएगा तो उम्मीद तो यही रहेगी ठीक है तो फिलाल के लिए आज वाली वीडियो में बस इतना ही बहुत कुछ मैंने बोल चुका हूँ ठीक है तो उम्मीद एकि तुम लोगो सब को समझे मां आ गया होगा मैं मिलता अगली वीडियो मत अब तक के लिए बाबाई टेक यार एंड लव यू गाईस